यह उन दिनों की बात है जब मैं फिल्म इंडस्ट्री में आज एन अक्टर स्ट्रगल करता था 1999 की बात है दिसंबर का महीना था और टाइम हुआ था लगबख साड़े तीन से चार बजे का और नहीं नहीं मेरी शादी हुई थी तो घर से खाना खा करके लगबख देड़ किलो मीकर दूर यह ओफिस थी वहाँ पर मैं बैठा हुआ था तो इसे में ओफिस कारियाला या कारिशाला जो भी कह लें क्योंकि एक वेक्ति के लिए शायद यह ओफिस थी बाकि हम सभी के लिए तो यह कारिशाला थी तो वहाँ पर चल रही थी प्ले की रीडिंग और उस दिन जो प्ले रीड किया जा रहा था उसका नाम था एक कंठ विश्पाई जी हाँ बहुत ही अच्छा प्ले है दुशंत क्मार जी ने लिखा है तो हमारे साथ के ही एक मित्र उस प्ले की रीडिंग कर रहे थे पर लोगों ने ठाके मार करके हसना शुरू कर दिया और सब लोग मुझे देखने लग गए अचानक मेरी आखें खुली और मैंने देखा सभी लोग मुझे देख रहे हैं तो थुड़ा सा मैं घबरा गया फिर उसी आवाज ने मुझे आदेश दिया कि खड़े हो जाओ मैं करता था कि प्ले कहां पर है इस वक्त क्या दृष्टांत क्या चल रहा है संबाद कहां चल रहा है लेकिन मुझे प्ले दिया गया और चुकि आप जब कोई गलती करते हो तो अपनी गलती को ठीक करने के लिए आप थोड़ी सी मेहनत जादा करते हैं या कोशिश जादा करते उसी प्रयास में मैंने play को एक high pitch पे शुरू किया, क्योंकि acting हो गयरा में थोड़ा सा गराप high pitch पे हो तो attention तो gain होई जाता है, और उस play का जो mood है, भगवान शुपर आधारित ये play है, एक कंठ विश्पाई, नाम से ही पता चलता है, तो है भी बहुत ओजस्वी play, और मैंने उ जब मैंने खत्म किया, तो वहाँ बैठे हुए प्रतेक व्यक्ति के हाथों से तालिया बजनी शुरू हुई, लोगों ने प्रिशन सा की, मुझे भी अच्छा फील हुआ, क्योंकि जब आपको ये अच्छा काम करते हो, तो आपको भी पता चली जाता है, तो नमस्कार किसम के राइटर थे वो, फिल्म इंडस्ट्री का एक बहुत ही जाना पहचाना नाम, एक समय पर उन्होंने बहुत बड़े-बड़े अक्टर्स के लिए अपनी कलम से पन्ने स्याह किये थे, अर्थात राइटिंग की थी, तो मित्रों, आज मैं भारी मन से और अपने गुमПрयाब hemos SECRET, मैं ने करहें हुए, पूम्बई में जो उनको कभी नहीं भूल पाएंगे, जी बैस्तों, मैं बात कर रहा हूँ, सागर त्रहदी जी की जो कि कम से कम, मेरे लिए थेटर की दुनिया में किसी पिता से कम नहीं था, पिता महолот से कम नहीं था, बहुत ही बहुत ही प्यार करने वाले, बहुत ही सरल, बहुत ही सज्जन और उनकी तारीफ में मैं जो कुछ भी कहूं, शायद सब कुछ बहुत कम है। बहुत ही विद्वान वेखती थे, उनका Film Industry में क्या योगदान रहा है, क्या-क्या उन्होंने किया है, कुछ चीजों पर प्रकाश ढालूगा, क्योंकि किया तो उन्होंने बहुत कुछ है, उन सभी बातों को आज इस वीडियो में में मेंशन कर पाना बड़ा मुश्किल हो ज जाना शुरू कर दिया, रिगुलर जाना शुरू कर दिया, मेरी तरह वहाँ करीबन उस टाइम पे मेरा अंदाज है कि 60-80 आक्टर-एक्टरसे वहाँ आते थे, तो वहाँ पर प्ले की रीडिंग्स होती थी, कोई सजेस्ट करता था, या सागर सरहदी जी के खुद के भी करना चाही और नहीं करना चाहिए, तो उसी सिलसले में, उस दिन, एक कंठ विश्पाई, दुशन्त कमार जी का प्ले रीड किया जा रहा था, और ये जो आवाज आई थी, उनहीं की आवाज थी, सागर सरहदी जी की आवाज, उनके लिए सब समान थे, और एक ऐसा पितामा जैसा सुरूप, हम लोग सब स्ट्रगल कर रहे थे, हम लोगों के लिए उस वक्त ये प्लाइटफॉम बहुत ही इंपॉर्टेंट था, मैंने जो सीखा, वो तो अपनी जगह था ही, प्लस इंडस्ट्री को समझने का भी एक मौका मिला, क्योंकि सागर सरहदी जी का जो फिल इंडस्ट्री को इतने अच्छे चश्मे से देखा, उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री के बारे में जो चीजें हमें बताई, उसने बहुत सहयोग किया इस इंडस्ट्री को समझने और जानने के लिए, एक्टिंग के अलावा भी उस इंडस्ट्री का इतिहास, बहुत सारी च दिल बिक हो बहुत बड़े सागर थे। कभी उन्होंने किसी को रोका नाहीं जितने भी लोग आ जाएं और 依े वह हुआ कि इस प्ले रीडिंग का एक लंबा दे रिभला चलाल। काफी दिनों तक अलग लग प्ले से ज़ादा हो गए थे और एक प्ले में इतने सारे लोगों को एक्टिंग करने का एक ही टाइम पर मौका नहीं मिल सकता था तो सागर सरहधी जी ने एक आडवाईज दी कि आप लोग दो टीमें बना लें क्योंकि संख्या ज्यादा थी ग्रुप की इसलिए वहाँ पर दो टीमें बनाई गई और दो टीमों में उस प्ले की तैयारी हुई और बाद में दोनों ही टीमों ने अलग-अलग थीटर्स में जाकर करके उसे परफॉर्म किया मुझसे पहले वहाँ पर एक और मित्र थे मैं नाम तो जानता हूँ मुझे लगता नहीं है कि यहाँ पर मेंशन करना चाहिए किसी का नाम लेना चाहिए क्योंकि मुझे नहीं पता है कि किसी को अच्छा लगेगा कि बुरा लगेगा तो मुझसे पहले वह इस गृप का प्रोडक्शन वैसे तो थेटर का कोई इतना बड़ा प्रोडक्शन नहीं होता पर जो भी छोटा मोटा था वो मुझसे पहले वह देखते थे फिर शायद उ फिर भी मैंने कहा मैं करूँगा चुकि मेरे अंदर एक ये बात थी कि ग्रुप को किसी भी तरह से सपोर्ट करना है जो भी आप इसमें अपना रोल क्ले कर सको बाकी सब चीजों के साथ साथ एक्स्ट्रा ड्यूटी ले ली तो प्रोडक्शन का काम करने का मतलब होता है जो भ इस पूरे सफर में जितने दिन मैं सागर सरहदीजी के साथ में लगब दो वर्ष का मेरा उनके साथ में संबंध बना रहा है वैसे फिल्म इंडस्ट्री में बहुत लंबे समय तक कोई भी कहीं पर टिकता नहीं है क्योंकि आगे बढ़ना होता है दूसरे काम आ जाते हैं त लेकिन मेरा उनके साथ में जो संबंध रहा चूकि मैं बाकी सब चीजों के साथ ही साथ ग्रुप का प्रोडक्शन भी देख रहा था तो मुझे काफी ज़्यादा समय सागर सरहदीजी के साथ में व्यक्तियत भी बिताना पड़ता था हम बहुत बार उनके घर में गए वो जिन्दा दिल इनसान थे इतने जिन्दा दिल इनसान थे कि हमारे प्लेज होते थे उसके बाद में प्ले के बाद में पार्टी होती थी क्योंकि मैंने और भी कई थीटर के ग्रुप के साथ में काम किया है पर ऐसा कल्चर और कहीं देखने को नहीं मिलता था जो सागर सरहद पारी जी का जो में काम था वो स्क्रिप्ट रॉइटर के लिए उनका नॉमिनेशन भी हो चुका हैं काफि नोन फिगर थे और सागर सरहधी सहाहब आपका 11 माई 1933, 11 में 1933 एबटाबाद पाकिस्तान में जन्म हुआ था। उसके बाद सबको पता है कि 1947 में भारत वर्ष का जब बटवारा हुआ तो वो पाकिस्तान छोड़ करके मुंबई आ गए। वो अपने दिल से बहुत बड़ा सागर थे। उनके दिल में सब को समा लेने की सामर्थ थी। और बहुत सारी बातें उन्होंने इंडस्ट्री की हम लोगों को बताई उनके दुबारा पता चली। शायद दूसरे अनभवी लोग इतने डीटेल में कभी किसी को बताते होंगे पर चली शागर साहएधी जी ने एक एक व्यक्ति के बारे में जिसका ही हम नाम ले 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 थे उसके बारे में सारी बाते थी। बहुत सारी बाते और मैं जानता हूँ मेरे साथ कि उस वक्त के जितने भी मित्र हैं, उसके बाद के भी लोग जो सागर सरहदी जी से जुड़े, उन सब लोगों के दिलों में सागर जी एक बहुत ही अमिट छाप छोड़ करके गए हैं, मैं तो कम से कम सागर सरहदी जी को कभी नहीं बूल सकता हूँ, मैं लगभग 11 वर्ष्टों से आउस्ट्रेलिया में हूँ, इस बीच मेरी कई बार सागर जी से बात भी हुई, और वो आज भी इतनी उम्र हो जाने के बाद में भी इतने जिन्दा दिल इनसान थे, सागर सरहदी जी बताया करते थे, कि उनसे पहले राइटर का करते थे, कि आजाओ यहाँ डाइलॉग चेंजर कर दो, यहाँ पर यह लिख दो, यहाँ पर यह लिख दो, सागर सरहदी जी बताया करते थे कि उन्हों ने जब लिखना शुरू किया तो उन्हों ने इस बात का इनिसियाटिव लिया, कि राइटर की क्या इज्जत होनी चा और सागर सरैदी जी ने film industry में कई यादकार फिल्मे लिखी हैं, किसी में dialogues लिखे हैं, किसी में screenplay लिखे हैं, किसी में story लिखी है, जिन में से कुछ फिल्मे हैं जिनका मैं यहां पर ना mention करना चाहूँगा, अम्ताब बच्चन की फिल्म, कभी-कभी, सिलसिला, दीवाना, डर चांदनी, बाजार, बाजार को तो उन्होंने लिखा भी था और डाइरेक्ट भी किया था, फासले, कुछ फिल्मों को उन्होंने ट्रांसलेट भी किया, क्योंकि उन्होंने जो राइटिंग की शुरुआत की थी, वो उर्दू प्ले से राइटिंग की शुरुआत की थी, फि वो हमेशा प्रेरित करते थे अधिक से अधिक पढ़ने के लिए कि आप जितना पढ़ेंगे उतना ही बढ़ेंगे और आप की समझ उतनी ही अच्छी बनेगी पुस्तकों से बहुत प्यार करते थे वैसे सागर सरहदी जी और हमारे बीच में उम्र का जो फासला था वो बहुत बहुत बड़ा गैब था हमारे और उनके बीच उम्र का लेकिन कभी उन्होंने किसी को ये हिसास नहीं होने दिया वो सब को दोस्त कहते थे इसलिए हम जैसे जितने भी लोग सागर सरहदी जी से जुड़े हैं उम्र का कितना भी फासला रहा हो सभी लोग सागर जी को हमेश भी लोगों को छोड़ करके चले गए सागर जी का जीवित रहना हम लोगों के लिए बिल्कुल इसी तरह से था जैसे हम लोगों के परिवार में कोई यक बज़र्ग व्यक्ति जिनदा रहता है तो इसके होने का हिसास हमें पूरुनता प्रद्शन करता है तो सागर जी के जीवित रहते हम लोगों को अपने अंदर एक पूरनता कानुभा होता था सागर सरहदी जी का निधन हो गया है उसके बाद मैं अपने आपको रोप नहीं पाया और मुझे लगा कि आप लोगों के बीच में आकर के अपनी कुछ यादों को आप लोगों के साथ में साजा करना चाहिए और ताजा करना चाहिए और सागर जी के चरणों में अपनी शिर्धानजली अर्पित करना चाहिए सागर जी बहुत विद्वान वेक्ती थे बहुत सरल वेक्ती थे और सागर जी का हिर्दय भी सागर ही की मानिंद बहुत बड़ा था कितने लोग आये कितने लोग गए कभी किसी से कोई शिकायत नहीं कि मुने चाहें जितने लोग आ जाएं हम जैसे लोग जिनका फिल्म इंडस्ट्री में कोई नहीं था और आते थे और सागर जी से मिलते थे तो ऐसा लगता था जिसे हाँ यहाँ पर हमें जानने वाला कोई है यहाँ पर हमें सहारा देने वाला कोई है फिल्म इंड़स्ट्री को सागर जी जैसे लोगों की ज़रुद है और जो भी लोग आज actively काम कर रहे हैं फिल्म इंडस्ट्री में हो, चाहे आक्टिंग के फिल्ड में हो, चाहे राइटिंग या डाइरेक्शन के फिल्ड में हो, मुझे लगता है उनको सागर सरहदी जी से सीखना चाहिए, कि किसी भी नवागंतुक को भले ही वो कुछ आर्थीक सहायता दे पाएं, काम दे पाएं, बातें करते थे, तो ऐसा लगता था, हमारी खुली आँखों में फिल्म इंडस्ट्री आज से 50 साल पहले कैसे थी, पूरा सफर फिल्म इंडस्ट्री का हमने सागर सरहदी जी की जुबानी सुना हुआ है, और हम लोग कल्पना करते थे, कि कैसी थी इंडस्ट्री, जिस भी पर या अक्ट्रस का नाम लेते थे, तो सागर जी के पास में उनसे जुड़े हुए बहुत सारे अनुभों होते थे, जो शेयर करते थे, चाहे अमता बच्चन हो और चाहे नसीर उद्दिन साह हो और चाहें स्मिता पाटीन हो, बहुत सारी लोग, अंगिनत लोगों के इंडस्ट्री को आप एक रोबोटिक अंदाज में नहीं चला सकते, कम से कम फिल्म इंडस्ट्री, जहां पे इमोशन्स ही बनाये जाते हैं, इमोशन्स ही बेचे जाते हैं, और इमोशन्स ही देखने के लिए लोग जुड़ते हैं, वहां सागर जी जैसा बड़ा दिल, सागर जैसे विशाल हिर्दय के लोगों की जरूरत हमेशा रहे भी, सागर जी आपको फिल्म इंडस्ट्री कभी नहीं बूल पाएगी, और जिस दिन आप जैसे लोगों को इस इंडस्ट्री के लोग घुला देंगे, तो मुझे लगता है, लोगों का डाइरेक्शन भी भाटक च प्ले राइटर थे, और उससे भी बेहतर एक अच्छे इंसान थे, सागर जी कहा करते थे कि एक बेहतर इंसान के अंदर ही एक बेहतर राइटर जन्म ले सकता है, इन संदेशों पर जीने के प्रेयत्न के साथ ही, तो आईए मित्रों, जो लोग भी सागर जी को जानते हैं, या जो लोग नहीं भी जानते हैं, अब आप उनकी फिल्में देखे, आपको अंदाजा लगेगा कि किस प्रकार के राइटर थे, और उनकी राइटिंग के माध्यम से उनके विक्तित्व को पहचानने का प्रेयत्न कीजिए, क्योंकि अब तो सागर जी हमारे साथ नहीं रह लेकिन सागर जी का लिखा हुआ, देखने के लिए और पढ़ने के लिए बहुत कुछ है, सागर जी जैसे लोगों को जानना चाहिए, सागर जी जैसे लोगों को पढ़ना चाहिए, और मैं और मेरी तरह बहुत सारे मेरे मित्र, सागर जी के प्रती अपना धन्यवाद प्र और आपका धन्यवाद करते हैं इश्वय आपको अपने चरणों में स्थान दें और आप सदा ही हमारी आने वाली नई पीडियों के लिए प्रेणा के श्रोद बनें ओम शांति